Good morning students, how are you all? I hope you all will be fine at your home. Now students, in your previous English class, I taught you chapter 3, My Elder Brother. As you remember, I taught you some explanation and difficult words. In explanation, आपने सुना होका की कैसे Leo Tolstoy और उनके Elder Brother Valoda की बीच में पाइट हुई थी. एक सेंट की बॉर्टल गिर गई थी इसके कारण और साथ में वो लोड़ा और Leo Tolstoy जो इस चैप्टर के author हैं, उनके relationship के बारे में भी मैंने आपको describe किया था. Now students, today we will continue this chapter. And you please don't issue orders. I retorted. When I think broken is broken and there's no more to be said. Then I smiled, though I hardly fed like smiling. As you remember, की narrator एक टेबल पे चड़े और उनसे गलती से सेंट की बॉर्टल टूट गई, जो वो लोड़ा की पेवरेट थी. और उसके बाद दोनों आपस में quarreling यानि जगड़ा करने रगते हैं. तो उसी के आगे इसमें बता रहे हैं कि, जो हमारी लेखा के हो कहते हैं अपने ब्रदर से, कि क्या इसमें बड़ी बात है अगर ये टूट गई है तो. अगर कोई चीज तूट जाती है, तो उसका मतलब तूट जाती है, तुम इसका क्यों इशू बना रहे हो और मुस्कुराते हैं. Yes, it means nothing to you, but it does matter to me. वलोडा सेड, वलोडा कहते हैं, तुम्हारे लिए तो इसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन मेरे लिए बहुत ही महत्तकूर था. Jerking his shoulders, a gesture he had inherited from papa, वो अपने कंधों को जड़काते हुए, jerking means बहुत तेज गुस्से में हिला करके, और gesture एक ऐसा पॉस्चर बनाते हैं कि देख के कोई डर जाये. Inherited from papa means जैसे कि उसके पिता करते हैं, उसी तरीके से उनका वो बेटा वलोडा भी करता है. I am not going to quarrel with you, said वलोडा, giving me slight push, go away. उसके बाद वो कहते हैं, उससे जगडा मत करो और धका दे करके आगे बढ़ जाते हैं. I said sternally, don't push, यह फिर से कहते हैं, मुझे धका मत दो. वलोडा इना, irritated wise, get away, और वलोडा जो हैं, वो बहुत ही irritated wise में कहते हैं, यहां से चले जाओ. I retorted, don't push, I tell you. और दुबारा फिर से, लियो टॉरस्टोय कहते हैं, मैं फिर तुम्हें कह रहा हूँ कि मुझे धका मत दो. इस तरीके से दोनों के बीच के, पाइट को उनोंने बताया हैं. वलोडा took me by my hand and tried to drag me away from the table. वलोडा अचानक से मेरा हाथ खीशता है और टेबल से मुझे दूर धका दे देता है. But I got hold of the table and pushed it hard with my leg. लेकिन वो अपने पैरों को टेबल से लगा लेते हैं और धका देने पर वो वहाँ से हिलते भी नहीं हैं. As a result, the china and glass ornament crashed to the floor. Little boy cried वलोडा, trying to save some of his failing treasures. और इसके कारण वो लोडा ने जितनी भी चीज़ें जमा कर रखी थी, कुछ न कुछ ornament, जो कांच की थी, वो सब गिर जाती हैं और तूटकर चूर हो जाती हैं. और जिस तरीके से उन्होंने उसको store करके रखा था, वो सारा treasure उनका गिर जाता है. It is all over between us, I thought as I left the room. इस तरीके से दोनों के जगड़े होते हैं और अब लियो टॉल स्टोर कहते हैं कि मामला बहुत भी घड़ गया है, इसलिए मुझे यहां से चले जाना चाहिए. Now students, we continue the last paragraph. As soon as the afternoon lesson was over, I left the room, I was too uncomfortable and ashamed to be alone with my brother. जैसे जैसे दुपहर का ये सारा किस्सा खतम होता है, मुझे बहुत ही बुरा लग रहा होता है, मुझे शर्म आ रही होती है अपने भाई के सामने. But Waloda raised his head and with a meaningful smile looked at me. लेकिन Waloda इतना कुछ होने के बाद भी अपने भाई को माफ कर चुका होता है और मुस्कुरा के उसकी तरफ देखता है. Our eyes met and I knew that he understood me. हमारी आखें मिलती हैं और मुझे समझ में आ जाता है कि हाँ वो समझ गया है कि मैं अपनी गलती के लिए शर्मिंदा हूं. He said in natural voice, don't be cross anymore. Forgive me if I have offended you. Saying this, he held out his hand. अब जब दोनों एक दूसरे के contact में होते हैं, eye contact में होते हैं, तो Leo Tolstoy जो की सर्मिंदा पील कर रहे हैं और उनका भाई वो रोडा उन्हें देखता और ये बात समझ चुका है कि हाँ मेरे भाई को guilt है. फिर भी वो उन्हें कहता है कि तुम अब अपनी हद पार मत करना और Leo Tolstoy कहते हैं कि अगर मैंने तुम्हें offend किया तो उसके लिए मुझे माफ कर दो और दोनों एक दूसरे के hand को पकड़ते हैं. अब क्या होता है? ये एक कढ़ीन समय था उनके लिए क्योंकि वो दोनों एक दूसरे के विस्ते को build up कर रहे होते हैं, बना रहे थे हैं जो भी जगड़ा हो गया था. और क्योंकि दोनों बहुत emotional है तो उनको उनकी साथ से काफी तेज चल रही है, जिसके कारण जो हमारे author हैं, उनकी आखों से आसू निकलने लगे अपने भाई के सामने. और finally उन्हें relieve मैसूस हो रहा है, forgive me Waloda, वो कहते हैं, Waloda मुझे माफ कर दो, I stammer means हकला कर, रोते हुए बोलते हैं, squeezing his hand, अपने हाथों को मलते हुए, Waloda looked at me as if he could not make out at all, why there were tears in my eyes. और इस तरीके से दोनों लोग इक दूसरे को देखते हैं और उनकी आखों में आसू रहता है, students हम सब भी अपने brother and sister के साथ जगड़ते हैं, but अगर हम जगड़ा करते हैं, तो थोड़ी देल में हमें इक दूसरे के साथ में सुला भी कर लेनी चाहिए, because it is a God gift relationship, कि हम भाई भाई हैं या भाई बहर हैं, so take care your brother and sisters also, this chapter has finished, now we will discuss some word meaning, come to the word meaning, word meaning, anguish, anguish means suffering, imitate, imitate means copy, passion, passion means strong liking, enthusiasm, intense enjoyment, inherent, inherited, received through birth, word, word means build up, you all do all word meaning in your copy, now students, we will meet in the next class, I hope you all understand whatever I taught you, you read the chapter again and again, we will meet in the next class, take care, good bye.